जनपत बहराईज थाना मटेरा के जुलाहन पुर्वा गाउन निवासी विवाहिता की ससुराल में संदिग्द परिस्तितियों में मौत हो गई माई के से पहुचे पिता ने दहेज में वाशिंग मशीन और अने समानना मिलने पर दहेज के लिए बेटी की गला दबा कर हत्या कारोप लगाया है पुलिस ने शव पोस्ट मॉन्टम के लिए भेश दिया है नविवाहिता की संदिग्द परिस्तिती में मौत छे महापूर्व होई थी शादी मटीरा थाना श्वेतर के ग्राम सिंगहा गाउन निवासी नियामत अली पुत्र शकूर अली ने थाने में तहरीर देकर नियामत अली का कहना है कि उन्होंने अपनी बेटी सजीतू त्रिशा बीस वर्षी का विवाद छे महापूर्व थाना श्वेतर के ग्राम जुलाहन पुर्वा ज्छाला कला गाउन निवासी रियाज अहमत पूत्र अयास के साथ किया था नियामत का कहना है कि विवा के समय हैसियत के मताबिदान दहेश दिया था इसके बाद भी पती सास और ससूर वाशिंग मशीन समयता ने समान की मांग कर रहा था मांग पूरी ना होने पर उसने बेटी की गला दबा कर हत्या कर दी इसके बाद मौके से फरार हो गया पड़ोसियों के सुचना पर बेटी के ससुराल पहुचा तो शव घर में पड़ा मिला जिस पर पोलिस को सुचना दी गई प्रभारी निरिक्षक मनोज कुमार पोलिस बल के साथ मोके पर पहुचे प्रभारी निरिक्षक ने बताया कि शव को पोस्ट मॉटम के लिए भीज दिया गया है पोस्ट मॉटम रिपोर्ट के बाद मुकदमा दर्चकर गिरफतारी की ज़ाएगी आपकी लड़की की संदिक परिश्थितियों में मौथ हुई है क्या कहना चाहेंगे मार के टांग दिहीं पूरी घरना बताओ पूरी घरना का यसे 6 नौंबर के हम साजी की है गाड़ी घोड़ा मांगीन हमें इसी नाय उपाय रहा है हम करजा लएके जाड़ी मठेरा में हैं निकार के दिहा हुता उसके बाद मार विचार महिना बिटिया हमार रही सकुरार मा फिर उके खत्ती दूएद सामान खत्ती उके साथ और ससूर तंग करे लागे तो हम उनका बलाएके कहा हम कहा थोरा करजाहन निल्टाए ली तर उका तुमका हम दई देगे उके ससूर आये लेगे बिटिया कही है उके बाद न बिटिया खमरे मार के उठाव दी है अत्तार तंग यह रहा है सासू सूर कहा रहा था था थाना का लागत है लड़की का परिसान को को करते रहा है सासू सूर